स्स्पी गाजियाबाद कलानीदी नेथानी द्वारा जन्पद में अफराद एउँ अफरादियों के विरुद्द लगातार अभियान चलाए जा रहे हैं इसी क्रम में पुलीस अधिक्षक ड्रामीन निरज कुमार जादून आईपीएस की ई टीम एउन थाना ट्रोनीका स्टीटी पुलीस की स्थिक्त कारवाई में अवेद असला की ओन डिमांड सप्लाई करने वाले गिरोहों का परदा फार्श किया है जिसमें ओन डिमांड असलो व्युक्तों में आरिप पुत्र उमर्दीन निवासी चीरोडी थाना लोनी गाजियाबाद वै आमिर पुत्र गयूर निवासी सवाखेडी थाना बडोत बागपत हैं इन हधियार तसकरों पर दो पिष्टल 32 बोर, 7 तमंचिप 315 बोर, 1 पोना मसकट 315 बोर, 2 अदद पोना पोना बोर, पुलीस ने बरामत किये हैं, नववार समाजार गाजियापूर उत्तरब्रदेश से अरूर कुमार, गुडवर किया गया है जन्पत गाजियाबाद में, इस पी आरे निरजादोन और उनकी जो ई टीम है क्राइम की, साथ ही ठाना ट्रोनिका सिटी, ठाना देश और उनकी टीम ने दो सातिर असला तसकर जो ओन डिमांड असला दिने का कारे करते थे, ये दोनों सातिर अपरादी आरिफ और आमिर, आरिफ जो की किरोडी लोनी का रहने वाला है और आमिर, जो की सवा खेडी ठाना बढ़ोत का जनपत बागपत का रहने वाला है, इनके कबजे से दो पिस्टल मिली हैं, जो इनका कहना है कि ये पचास जार रुपे में इनको बेशते थे, साथ तमंचे मिलें तीन सो पंद्रा बोर के, जो की पांच हजार इनके दोरा बताया गिया है और इसी तरह तीन मसकट पॉना मिली है, जो की पच्छिस हजार की इनोंने बताया है कि उतने में इसको बेशते थे, और इसमें एक बारा बोर है और एक पंद्रा बोर है, जो दो पिस्टल है, दोनों बत्तिस बोर की हैं, इनका जो सर्गना है, सर्फराज मुझफवनगर का बताया जा रहा है, जो की पूर में बागपत में सक्रिय रहा है, उसके बारे में अभी सबूत जो हैं, तटा किये जा रहे हैं, उसके बारे में जानकारी तटा की जा रही है, इन सभी लोग को ग्रिफतार करके जेल बेजा जा रहा है, पहुश इन लोग ने और किन्लों को यह सप्लाइ किया है उनके बारे में यह जानकारी जुटाई जा रही है